हिंदू धर्म त्योहारों का धर्म है, जहां अनेक तरह के त्यौहार मनाए जाते हैं। इन त्योहारों की अपनी महत्वता है। बहुत सारे ऐसे त्यौहार होंगे जो आपके दिल के करीब होंगे। इनमें से दिवाली, दशहरा बहुत सारे लोगों को पसंद है। अब आने वाले समय में एक और दशहरा हम मनाने जा रहे हैं। आज हम आपको बताएंगे गंगा दशहरा के बारे में कि गंगा दशहरा क्यों मनाया जाता है और कब मनाया जाएगा गंगा दशहरा। सृष्टि के निर्माता ब्रह्मा जी के कमंडल से राजा भागीरथ द्वारा देवी गंगा के धरती पर अवतरण दिवस को गंगा दशहरा के नाम से जाना जाता है। पृथ्वी पर अवतार से पहले गंगा नदी स्वर्ग का हिस्सा हुआ करती थी। गंगा नदी को भारत की सबसे पवित्र नदी माना जाता है। इस कारण उन्हें सम्मान से माँ गंगा अथवा गंगा मैया कहकर पुकारते हैं। गंगा दशहरा के दिन भक्त देवी गंगा के पृथ्वी पर अवतरण का धन्यवाद करने हेतु उनकी विशेष पूजा करते हैं तथा गंगा जी में डुबकी लगाकर स्वयं को पवित्र करते हुए दान पुण्य, उपवास, भजन और गंगा आरती का आयोजन इस दिन किया जाता है। गंगा दशहरा पर हजारों भक्त प्रयागराज, इलाहाबाद, गढ़मुक्तेश्वर, हरिद्वार, ऋषिकेश, वाराणसी, पटना और गंगा सागर में पवित्र डुबकी लगाते हैं। गंगा दशहरा के दिन वाराणसी और हर की पौड़ी, हरिद्वार की गंगा आरती विश्व प्रसिद्ध है। यमुना नदी के पास बसे पौराणिक शहर जैसे मथुरा, वृंदावन और बेटेश्वर में भी भक्त आज के दिन यमुना जी को गंगा मैया मानकर स्नान करते हैं। गंगा दशहरा के उपलक्ष्य में भक्तों द्वारा लस्सी, शरबत, ठंडाई, ठंडा पानी, शिकंजी जैसे पेय पदार्थ और जलेबी, मालपुआ, खीर, फल, तरबूज जैसी मिठाइयाँ भी वितरित की जाती हैं। कुछ स्थानों पर आज के दिन पतंग उड़ाकर उत्सव मनाया जाता है। सनातन धर्म में गंगा दशहरा का विशेष महत्व है। ये पर्व जेठ शुक्ल की दशमी तिथि को मनाया जाता है। इस बार ये तिथि एक जून को पड़ रही है। स्कंद पुराण में इस दिन स्नान और दान का विशेष महत्व है। मान्यता है कि इस दिन गंगा नाम के स्मरण मात्र से ही सभी पापों का अंत हो जाता है। आइए जानते हैं कि गंगा दशहरा शुभ मुहूर्त और महत्व क्या है। गंगा दशहरा का शुभ मुहूर्त दोपहर दो बजकर सैंतीस मिनट का है। इस दौरान आप स्नान, ध्यान और दान कर सकते हैं। इस दिन गंगा नदी में स्नान करना अत्यंत पुण्यकारी होता है, लेकिन कोरोना महामारी के चलते इस बार श्रद्धालु गंगा स्नान नहीं कर सकेंगे। ऐसे में गंगा दशहरा के दिन नहाने के पानी में गंगा जल डालकर स्नान करें। इसके बाद सबसे पहले सूर्योदय को अर्घ्य दें, फिर ओम श्री गंगे नमः का उच्चारण करते हुए माँ गंगे का स्मरण करके अर्घ्य दें। इसके बाद गंगा मैया की पूजा आराधना करें। मान्यता है कि ऐसा करने से गंगा मैया की कृपा से श्रद्धालु के जीवन में कभी भी किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। कथा में बताया गया है कि जिस दिन माँ गंगा पृथ्वी पर अवतरित हुई, उस दिन एक बहुत ही अनूठा और भाग्यशाली मुहूर्त था। उस दिन जेठ माह के शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि थी और बार बुधवार था।
इस प्रकार उस दिन दस शुभ योग बन रहे थे। माना जाता है कि इन सभी दस शुभ योगों के प्रभाव से गंगा दशहरा के पर्व में जो भी व्यक्ति गंगा में स्नान करता है उसके ये दस प्रकार के पाप नष्ट हो जाते हैं। तो अगर आप भी अपने पापों से मुक्ति पाना चाहते हैं तो इस साल 2020 का गंगा दशहरा एक जून को मनाया जाएगा, जिस दिन आप गंगा की पूजा करके अपने दुखों से मुक्ति पा सकते हैं।